हेल्थ चैनल में आपका फिर्श स्वागत है मैं हूँ आपका होस्त विशाल साथे आज हम सदा बाहर पे ये वेडियो कर रहे हैं मेरे पीछे अगर आप देखें तो ये सदा बाहर का पौधा है ये अत्यंत रख्त शोधक है इन फैक्ट ये कुछ ऐसे वनस्पतियों में से एक है जो के कैंसर में भी बड़ा प्रभावी है अगर आपको आप कैंसर से पीडित है तो आपको क्या करना है आपको हरोज सदा बाहर के पत्ते खाने हैं साथी साथ आपको बिंगराज के भी पत् ये अगर आप बिंगराज के पत्ते और सदा बाहर के पत्ते ये अगर आप रेगुलर्ली खाते हैं तो कैंसर में कैंसर को ठीक करने में ये अत्यंत प्रभावी है इसके अलावा ये जैसे की रख्त शोड़क है इसलिए ये बहुत ही ऑवियस है कि ये सारे तुछा विकारो में भी बड़े काम का है अगर आपको फोड़ाफ उनसी है या फिर आपको और कोई तवाचा विकार है इस में भी अगर आप सदा भाहर का और धरिंग्राश का आप प्रेयोक करते हैं, तो हर तरह के त्वचार विकार दूर हो जाते हैं सदा बाहर किड्नी रोगों में भी बड़े काम का है अगर आपको किसी भी तरह का किड्नी विकार है इसमें भी दूसरे सारे खरपतवारों के साथ साथ आप सदा बाहर का भी प्रयोग करते हैं तो किड्नी विकारों में बड़ा लाब होता है सदा बाहर विशनाशक भी है अगर कोई कीडा काट जाए बरय या ततय या मधुमक्ही काट जाए काफी बार फेस पे या कहीं ये काटने पर वो पूरा सूझ जाता है 24-24 गंटे तक मैंने देखा है कि भयानक सूझना जाती है अगर कोई कीडा काट जाता है तुरंत अगर सदा बाहर के पत्ते और इसमें धिंगराज भी बहुत अच्छा काम करता है ये दोनों पत्ते अगर वहाँ थोड़ा मसल करके लगा दिये जाए तो विश तुरंत उतर जाता है और इस तरह की भयानक सूझन से आप बच जाते हैं दर्ज से भी बच जाते हैं सदाबार बहुत ही करवा होता है कहते हैं काफी लोग इस तरह से सिमीलीज देते हैं कि ये जहर जैसा करवा है सही है ये बहुत ही ज्यादा अत्यंत करवा होता है लेकिन इसका ये फायदा है कि ये diabetes में भी बड़े काम का है अगर आप diabetes से पीडित है तो टमाटर, खीरा, करेला के साथ-साथ सदाभार का अगर आप प्रयोग करते हैं तो diabetes में बहुत ही लाब करता है ये मोटापे को दूर करने में भी अत्यन्त कारगर है अगर बहुत फैट आपका बढ़ा हुआ है और आप मोटापे से परेशान है तो सदाभार का नियमित सेवन कीजिए इससे बहुत ही लाब होता है ये हर तरह के मूत्र विकार भी दूर करता है गोखरू के साथ और पत्थर चट्टा के साथ ये वाला जो है गोल पत्ते वाला लंबे पत्ते वाला नहीं लेना है गोल पत्ते वाला लेना है पत्तर चट्टा इसके साथ अगर सदाभार का सेवन करते हैं तो मूत्र विकार में बड़ा लाब होता है इसमें आप सहरेवी का भी साथ ही साथ उपयोग कर सकते हैं और हर तरह के होता है इससे आपके अगर शरीर में किसी तरह की कमजोरी है तो वो दूर हो जाती है कि देखिए सदा बाहर है मैं आजकल इसके हर रोज दो पत्ते खा रहा हूं काफी सारे पत्ते उनफोर्चनेटली इसके खा गया हूं मैं इसमें बहुत सारे कलर आते हैं कॉर्परेशन आजकल इसे डिवाइडर्स पे लगा रही है लेकिन इसके जो में प्रजातिया है यह दो है एक यह बैंगनी रंग का सदा बाहर होता है और सफेद फूल वाला यह दोनों आपको आउश्यदी प्रयोग में यूज करने है इसमें लाल वाला भी आता है वो इतना कारगर नहीं होता है तो आपने करना क्या है आपने इसका पत्ता से तोड़ना है और इसे खा जाना है यह अत्यनती करवा है बहुत ही ज्यादा करवा तो काफी डिसकमफर्ट होता है लेकिन मैं आपको एक टेक्निक बताता हूँ जो आजकल मैं यूज कर रहा हूँ आपको करना क्या है सदा बाहर के पत्तो को दूसरे पत्तो के साथ है, ऐसे तुलसी का पत्ता मैंने तोड़ा है, एक ब्रिंगराज का तोड़ लेता हूं, एक भूमियावला का तोड़ लेता हूं, देखिए मैंने ये भूमिया उला लिया है, ये बिरिंगराज है, ये तुलसी है और सदा बाहर है, ये साथ में, ये साथ में मिला करके अगर खा लेते हैं, तो ये पता ही नहीं लगता है कि सदा बाहर का मैं पत्ता खा रहा हूँ, दूसरे वनस्पतियों के साथ मिला करके, जब हम खाते हैं, तो इसकी कड़वाट पूरी तर से गाय भुझाती है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, तो इसे लाइक कीजिए, और अगर आप मुझे कॉन्टैक करना चाहते हैं, तो मैं मेरा नंबर यहां पे फ्लैश क कॉन्टैक कर सकते हैं, और जैसे कि मैं हमेशा निवदन करता हूँ, प्लीज इस नंबर पे मुझे कॉल मत किजिएगा, तो अगले एपिसोड में ऐसी किसी इंट्रेस्टिंग विशे के साथ, मैं आपसे फिर मिलूँगा, तब तक के लिए मुझे आगया दीजिए, बाई! कर तब दू एपिसोड़ी के लिए संबर पे मैं हमें विए को लिए भागया देुरिंगा, तब दिस नंबर दो फिर ऑगले एपिसों के साथ, आपसे अभूट, दो आपसे हूए!